जमशेग पूर में कोलहान के पुर्व डियाईजी राजी वरंजन सिंग ने 1932 खतियान को लेकर सरकार से सोच समझ कर आगे बढ़ने की मांग की है उन्होंने प्रेस कॉंफरेंस में कहा है कि 1932 खतियान काफी सेंसिटिफ मुद्दा है जारखन के जंगलों में 15,000 से अधिक गाउं है जो राजस्व गाउं नहीं है इंट्रा सेटलमेंट सर्वे नहीं हुआ है उन्होंने कहा है कि 1947 से पहले जारकंड के जंगलों में काफी लोग रहते थे 1952 में Forest Regulation Act बना है उसके बाद सर्वे हुआ लेकिन जंगल में रहने वालों का सर्वे नहीं हुआ इसलिए वर्ष 2006 में जारकंड सरकार ने वन पट्टा अदिनियम बनाया है लोगों को हटाना शुरू किया इसके बावजूद अभी भी जंगलों में रहने वाले लोग के पास खतियान नहीं है चुलिए अभी हाल में 14 सितंबर को जो अस्थानिय निती जारकंड में जो कैबिनेट के द्वारा पास की गई है 1932 के खतियान धारित तो उसके समन में मैं कुछ अपना विजार ब्यक्त करना चाहता हूँ सबसे पहले तो मैं सभी मीडिया बंधूओं के मात्यम से ये कंफ्यूजन दूर करना चाहता हूँ कि मैं पलामू का रहने वाला हूँ और मैं स्वैम 1932 का खतियान धारी हूँ मैं यहां का सदान हूँ इसलिए मैं इस नीती का बिरोध बिल्कुल नहीं कर रहा हूँ लेकिन इस नीती का विवेचना करने की इक्षा जरूर हुई कि इस नीती से यहां के सदानों को यहां के मूल वास्यों को कितना भला होगा और कितना प्रॉबलम होगा बिसकली आज का प्रेस कॉंफरेंस का मुद्दा यही है चुले अभी हाल में वेल्कम तू चाचा मामा तंगल धास ज्यादकार संजय मिश्णा से भुजारिशा है कि वा खाड़े में कूद है और फुल्ट उसको टॉफी से नमाज है लगता है समाधी लेली अज़े पुणाए अज़े पुल्ट आए अज़े पुल्ट आए अज़े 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 आए अज़े आए तॉप टेक्सिमेंट जो जोड़े तो छोड़े नहीं मजबूती ही हमारी पहचार वेल्कम तू चाचा मामा तंगल धास ज्यादकार संजय मिश्णा से भुजारिशा है गिवाख खारे में पूरें और फुल्ट उसको टॉफिस है नमासे लगता है समाधी लेली अज़े पुदाए अज़े पुदाए अज़े पुदाशार लो टॉप टेक्सिमेंट जो जोड़े तो छोड़े नहीं मजबूती ही हमारी पहचार